नमस्कार, मैं हूँ राम प्रकाश राय। एक तरफ विपक्ष जहाँ अविश्वास प्रस्ताव लाने के बाद इस चीज़ के लिए बेहद मजबूत अपने को मान करके चल रहा है कि अब उसने प्रधानमंत्री Narendra Modi की घेराबंदी कर ली है और उन्हें हर हाल में संसद में आना पड़ेगा। जब वो संसद में आएँगे तो मणिपुर की बात होगी, मणिपुर पर चर्चा होगी और फिर वहाँ की जो सच्चाई है वो सामने आएगी। और जब प्रधानमंत्री मणिपुर पर बात करेंगे, मणिपुर पर जब पक्ष और विपक्ष यानी विपक्ष और सत्ता के बीच में जब सवाल जवाब होंगे, जब उस पर बातचीत होगी, तो निश्चित तौर पर ये जो स्थिति बनेगी वो भारतीय जनता पार्टी के लिए सहज नहीं होगी, खास करके प्रधानमंत्री Narendra Modi के लिए, जो इतने लंबे समय तक मणिपुर के मामले पर चुप रहे। उनकी चुप्पी को लेकर के विपक्ष उन्हें घेरता रहा, तमाम उनके ऊपर सवाल उठाए जाते रहे, इसके बावजूद भी उनकी चुप्पी जस की तस बनी रही, उन्होंने अपना मौन नहीं तोड़ा। जब सुप्रीम कोर्ट ने डंडा चलाया, सुप्रीम कोर्ट ने फटकार लगाई, तो उसके बाद उन्हें याद आई मणिपुर की और फिर उन्होंने मणिपुर पर एक सियासी बयान दिया। सियासी बयान इसलिए क्योंकि उन्होंने मणिपुर से पहले राजस्थान और छत्तीसगढ़ जैसे राज्यों का जिक्र कर दिया। दो अलग-अलग घटनाओं को एक तरफ जो एक साथ जोड़ करके और खुद को बचाने की कोशिश की, और इसी कोशिश के तहत उन्हें लगा कि शायद वो अपना चेहरा छुपा पाने में कामयाब होंगे, पर ऐसा हो नहीं पाया। monsoon सत्र जो चल रहा है इस समय, उसकी शुरुआत से ही लगातार विपक्ष जो है इस मांग पर अड़ा हुआ है कि प्रधानमंत्री खुद संसद में आए और सदन में आकर के अपनी बात कहें मणिपुर को लेकर के, पर वो हर बार बाहर से ये बात कहते दिखाई दे रहे हैं। प्रदेशों में जा रहे हैं, चुनाव के प्रचार कर रहे हैं, तमाम अभियान में लगे हुए हैं, पर वो सदन में आने से बचते हुए देखे जा रहे हैं। इसी का नतीजा था कि ये जानते हुए कि अविश्वास प्रस्ताव गिर जाएगा, फिर भी विपक्ष जो है अविश्वास प्रस्ताव लेकर के आया। पर क्या विपक्ष वास्तव में अविश्वास प्रस्ताव के सहारे कामयाबी हासिल कर पाएगा, अपना वो मकसद पा पाएगा जिस मकसद को वो, जिस मकसद से अविश्वास प्रस्ताव लेकर के लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया है विपक्ष के द्वारा, कांग्रेस के द्वारा? अब इस पर सवाल उठने लगे हैं। दरअसल भारतीय जनता पार्टी जो है वो किसी भी सूरत में सदन के अंदर प्रधानमंत्री के साथ जो है प्रधानमंत्री को लाना नहीं चाह रही है। भाजपा या भाजपा का जो शीर्ष नेतृत्व है वो नहीं चाहता है कि प्रधानमंत्री सदन में आकर के मणिपुर पर बात करें। पर अविश्वास प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया गया है, तो स्वीकार करने के बाद ये तय है कि उनको आना पड़ेगा। पर क्या जितना सहज और जितना आसान हम इसे समझ रहे हैं वास्तव में उतना आसान है नहीं।
इसके पीछे की वजह है, माना यह जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी अब जो है जिस तरीके से सदन में मणिपुर जैसा संवेदनशील मुद्दा आया, गंभीर मुद्दा आया, उसके बावजूद भी ये कहा गया कि इस पर चर्चा करके देखा जाएगा कि कब चर्चा होनी है, इस पर बातचीत कब होगी, इस पर अविश्वास प्रस्ताव जो आया उस पर चर्चा कब होगी। इसके पहले सांसदों की एक बैठक बुलाई जानी है। कहा यह जा रहा है कि अगले हफ्ते में, यानी मतलब लगातार ये खबर चल रही थी कि अगले हफ्ते में बुलाया जाएगा। इस हफ्ते में भी आसार कम ही नजर आ रहे हैं। अब देखना ये होगा कि हालांकि संसद का जो सत्र है वो 11 अगस्त तक है, पर देखना ये होगा कि इस पर चर्चा की चर्चा होती कब है। अब चर्चा होने से भी बड़ा सवाल ये है कि क्या सरकार इस पर चर्चा कराना चाहती है, या उससे भी बड़ा उसको सही रूप में समझा जाए तो क्या सरकार इस पर चर्चा करेगी, ये सवाल अभी भी बना हुआ है। दरअसल सरकार की जो कार्यशैली है, लगातार ये देखा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी की जो सरकार है केंद्र में, वो लोकसभा के इस monsoon सत्र में उसको जितने बिल पेश करने थे वो एक एक करके अपने बिल पेश करते जा रहे हैं। हर जो भी बिल उनको पास कराना था वो लोकसभा से उसको पास करवाते जा रहे हैं। उन सारी चीज़ों में उनमें कहीं भी रुकावट नहीं है। विपक्ष एक तरफ है, विपक्ष को उन्होंने चर्चा से दूर रखते हुए, विपक्ष का हंगामा जो चल रहा है उसको किनारे करते हुए वो अपना बिल पास करा लेते हैं और फिर उसके बाद संसद स्थगित कर दी जाती है। विपक्ष के हंगामे के साथ शुरुआत होती है, वो कहते हैं कि विपक्ष हंगामे के साथ शुरुआत होती है, विपक्ष जो अपनी मांग करता है उसको हंगामा बताते हुए वो संसद का सत्र स्थगित कर देते हैं। बीच के समय में संसद चलाई जाती है और फिर बिल पास कराए जाते हैं। उसके बाद वापस से संसद अगले दिन सुबह 11 बजे तक के लिए, यानी संसद के शुरुआती समय तक के लिए स्थगित कर दी जाती है। ये खेल लगातार जारी है। लोकसभा राज्यसभा में इस तरीके की स्थितियां देखने को मिल रही हैं। अब जब अविश्वास प्रस्ताव की बात आती है, दरअसल अगर आपको याद हो तो जो शीतकालीन सत्र हुआ था साल 2022 में, उसको 29 दिसंबर तक जिस शीतकालीन सत्र को चलना था, 29 दिसंबर के बजाय उसे 23 दिसंबर तक चलाया गया और 23 दिसंबर को संसद का सत्र जो है, शीतकालीन सत्र, उसको खत्म कर दिया गया, जिसको लेकर के भी खूब हो हल्ला हुआ। हालांकि लोकसभा स्पीकर ने यह कहा कि ये सभी दलों के जो सांसद हैं उनकी मंजूरी से हो रहा है। इसके बावजूद भी कांग्रेस की तरफ से यह आरोप लगाया गया कि संसद का शीतकालीन सत्र केवल और केवल राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा को जो है उसमें खलल पहुंचाने के लिए, उसमें बाधा डालने के लिए पहले खत्म कर दिया गया है, जिससे राहुल गांधी की जो भारत जोड़ो यात्रा चल रही है उसको डिस्टर्ब किया जा सके। अब कुछ ऐसी ही परिस्थितियां एक बार फिर बनती हुई दिखाई दे रहे हैं। देखा यह जा रहा है, माना यह जा रहा है, कहा यह जा रहा है कि कहीं ना कहीं अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा को लेकर के सरकार खेल करने की तैयारी में है।
अब इसके पीछे तर्क कैसे दिए जा रहे हैं? तर्क इसके पीछे ये दिए जा रहे हैं, जो तमाम जो जो चर्चाएँ चल रही हैं उसको लेकर के ये हो रहा है कि सरकार सदन में अपने ज़रूरी काम निपटा लेगी, अपने जो ज़रूरी बिल हैं उनको पास करा लेगी, उसके बाद अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा का समय दिया जाएगा और चर्चे की जो, चर्चा की जो शुरुआत होगी वो हंगामेदार होगी और फिर उसके बाद किसी तरीके से इसमें वोटिंग करा के इसको ख़त्म कर दिया जाएगा। यानी कुल मिलाकर के ये कि इस पर बहुत ज़्यादा बोलने या बात करने का अवसर सरकार किसी भी हाल में विपक्षी दलों को नहीं देना चाहती है। अगर विपक्षी दलों को इस पर लंबा समय मिला तो विपक्ष के जो तमाम दल हैं उन्हें समय मिला, उस समय के हिसाब से अगर उन्होंने बोला तो निश्चित तौर पर मणिपुर के हालात जो है वो देश के सामने आ जाएँगे, संसद के रिकॉर्ड में आ जाएँगे। पर सरकार क्या ऐसा चाहेगी? जवाब है नहीं। सरकार किसी भी परिस्थिति में नहीं चाहेगी कि मणिपुर के हालात संसद के रिकॉर्ड में आए, संसद के माध्यम से देश और दुनिया के लोगों तक पहुँचे, क्योंकि अगर चर्चा हुई तो विपक्ष सवाल उठाएगा और उन सवालों का जवाब सरकार की मजबूरी होगी और सरकार मजबूरी में भी मणिपुर पर जवाब नहीं देना चाहती है, खास करके प्रधानमंत्री के द्वारा। अगर इसी के नाते बार बार ये कहा जा रहा है कि सरकार चर्चा के लिए तैयार है पर समय नहीं बताया जाता। सरकार चर्चा के लिए तैयार है पर प्रधानमंत्री को लाया नहीं जाएगा, उसकी जगह पर गृह मंत्री के जो है वो चर्चा में शामिल होने की बात कही जाती है, गृह मंत्री द्वारा जवाब देने की बात कही जाती है। कहा यह जाता है कि चूंकि ये मामला गृह मंत्रालय का है और वो गृह मंत्रालय जो है वो अमित शाह के पास है, इसलिए चर्चा का जवाब अमित शाह देंगे। अरे ऐसे तो देश में जो तमाम मंत्रालय हैं उन सबके मंत्री भी हैं, जिनमें से तमाम जो बड़े मंत्रालय हैं कुछ के नाम छोड़ दिए जाएं तो बाकी हम सबको मंत्रालय मंत्रियों का नाम भी नहीं पता है। लेकिन जब वंदे भारत ट्रेन को झंडी दिखाने का काम प्रधानमंत्री करते हैं, डिफेंस डील जो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह हैं उनकी जगह पर डिफेंस डील करने के लिए प्रधानमंत्री जाते हैं, तो एक तरह से अगर इस लिहाज से भी देखा जाए तो भी प्रधानमंत्री को वहां पर आना चाहिए, जिस तरीके से विपक्ष मांग कर रहा है। अब इसके अलावा एक चीज और है, टेक्निकली अगर जो देखा जाए तो जब प्रधानमंत्री अपना वक्तव्य दे देंगे तो फिर चर्चा की बात खत्म हो जाती है, पर प्रधानमंत्री अगर वक्तव्य देंगे तो सारी चीजें संसद के ऑन रिकॉर्ड में आ जाएगा और भारतीय जनता पार्टी इससे बचती हुई दिखाई दे रही है। तो ये जो सारी चीजें हैं, जो सारी कवायदें हैं, अब जिस तरीके से एक एक दिन आगे बढ़ाया जा रहा है अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा को लेकर के, वो निश्चित तौर पर विपक्ष के मेहनत पर पानी फेरने के लिए खेल की तैयारी हो रही है। कहीं ना कहीं सरकार जो है इससे खुद को बाहर निकालने के लिए समय ले रही है और इस समय में सरकार अपने सभी जरूरी बिल एक एक करके पास करवाती जा रही है और इसके बाद जब सारे बिल पास हो जाएंगे, सरकार का जो काम है, सरकार का जो इस सत्र में जितना काम उसको करना है वो कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद वो चर्चा का समय देंगे और चर्चा का हश्र वैसे ही होगा जैसा मैं आपको पहले बता चुका हूँ। कम से कम समय में हंगामे के साथ इस पे चर्चा की चर्चा होगी और आधे अधूरे चर्चा के बीच में संसद के सत्र को खत्म करने का ऐलान कर दिया जाएगा। कुछ इस तरीके की खबरें आ रही हैं, कुछ इस तरीके की तैयारी सरकार की तरफ से हो रही है, ऐसा तमाम अलग-अलग माध्यमों पर इसकी चर्चा हो रही है। अब अगर ऐसा हो जाता है तो पूरे विपक्ष की मेहनत पर पानी फिर सकता है, क्योंकि विपक्ष को पहले से ही पता था कि अविश्वास प्रस्ताव गिरना है और अविश्वास प्रस्ताव केवल और केवल प्रधानमंत्री को संसद में लाने के लिए ही विपक्ष लेकर के आया था। को याद दिला दें कि 20 जुलाई से जब ये सत्र शुरू हुआ था, 11 अगस्त तक ये सत्र चलना है, पर जो हालात बन रहे हैं उन हालात में संसद के monsoon सत्र का हाल भी कुछ शीतकालीन सत्र के जैसा ही होता दिखाई दे रहा है। अगर ऐसा हुआ तो निश्चित तौर पर ये जो चर्चा, जिस चर्चा का उद्देश्य जो विपक्ष का है वो शायद पूरा ना हो पाए और सरकार एक बार फिर अपने खेल में कामयाब हो जाएगी। धन्यवाद।